था बोर्ड पे। Phrasal Verb का मतलब होता है किसी भी वर्ब पे प्रेपोजिशन लगने से उसका अर्थ बदल जाना। Phrasal Verb का मतलब है किसी भी वर्ब पर प्रेपोजिशन लगने से उसके अर्थ में परिवर्तन आ जाना। बड़ी सिंपल सी जो बच्चों को आती होती है वो पूछ रही हूँ, बताना एक बार मुझे। लुक का मतलब क्या होता है? देखना। और लुक इनटू का क्या करना? झांकना, पूछताछ करना। लुक इनटू का मतलब होता है पूछताछ करना। लुक एट का मतलब क्या होता है? ध्यान से देखना। लुक एट का मतलब ध्यान से, फोकस करके देखना। लुक इनटू पूछताछ करना। लुक अप टू क्या होता है? ऊपर देखना, रेस्पेक्ट देना। लुक अप टू का मतलब होता है रिस्पेक्ट देना। किसी को ऊपर नजर करके देखना पड़ रहा है तो फिर आपसे ऊंचा ही है वो आदमी, आपसे ऊंचा है तो इज्जत देनी बनती है। तुम्हारे तरीके से समझा रही हूँ। लुक अप, लुक अप भी उसी को करोगे जो तुमसे अप है, और जो अप है उसको तो इज्जत देनी पड़ेगी। तो ऐसे कर लो चाहे। बाकी फ्रेज का मतलब है प्रेपोजिशन लगने से अर्थ का बदल जाना। लुक एट का अर्थ कुछ और है, लुक अप टू का अर्थ कुछ और है, लुक इनटू का अर्थ कुछ और है। तीनों जगह लुक तो एक समान है, प्रेपोजिशन बदल रही है और अर्थ बदल रहा है। अब हमें क्या पढ़ाना है इसमें? फ्रेज तो मैंने बता दिया, मैंने लिखा ही लुक्ड एट हर, ठीक हो गया। ही लुक्ड एट हर, हमें लुक एट दिख रहा है यानी हम समझ गए फ्रेजल केस है। इसके लिए फ्रेजेस आपको याद होने चाहिए जो धीरे धीरे होते हैं, एकदम से नहीं होते। अभी जो इस बुक में आएंगे वो तो सारे तुम्हें याद करने ही है। अभी प्रैक्टिस बुक में जितने भी आए, आंख के आगे मैं बता दूं ये फ्रेज है तो हाईलाइट कर लेना कि तुम्हें याद हो जाए, मीनिंग भी मैं बताऊंगी। अब हमें पता लग गया ये Phrasal Verb केस है, नया कोई रूल नहीं है, वही पांच बेसिक रूल की मदद से हमने सॉल्व करना है। मैं कर रही हूं, ध्यान दीजिएगा। She was looked at by him, कोई नया काम नहीं किया है मैंने, वही पांच रूल जो तुम्हें बेसिक में सिखाए थे उन्हें अप्लाई किया और क्वेश्चन को क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। अब फिर इसमें सिखाना क्या था, कहना क्या चाहती हूँ, ये केस कराई क्यों रही हूँ जब कुछ सीखने का नहीं है तो। ध्यान से सुनो, जब ये केस पेपर में आता है हमारा बच्चा ऑप्शन नहीं चुनता क्योंकि उसे लगता है दो प्रेपोजिशन तो एक साथ आ ही नहीं सकती।
उसे क्या दिखाई दे रहा है? एट के बिल्कुल साथ बाय। और ग्रामर में कोई भी दो शब्द एक साथ नहीं आ सकते, तो बच्चे को लगता है ये गलत ऑप्शन है। सिर्फ ये गलत फहमी मिटाने के लिए सिखा रही हूं कि ये गलत ऑप्शन नहीं है, क्योंकि एट के साथ बाय नहीं लगा हुआ, लुक एट के साथ बाय लगा हुआ है, फ्रेज के साथ बाय लगा हुआ है, ना कि एट प्रेपोजिशन के साथ बाय। बिना फ्रेज के दो प्रेपोजिशन कभी नहीं आएंगे, बिना फ्रेज के दो प्रेपोजिशन एक साथ कभी नहीं आएंगी। अगर फ्रेज है तो लगाना पड़ेगा, क्योंकि बिना बाय के सब्जेक्ट तो लिखा ही नहीं जा सकता। तो भले ही एट हो पर फिर भी बाय लगेगा। तो आपने इस ऑप्शन को गलत नहीं मानना बच्चों, सिर्फ इसलिए ये केस पढ़ाया जाता है, अदरवाइज इसमें नया कुछ नहीं है सीखने सिखाने के लिए। नहीं, एक ही बात है कि दो प्रेपोजिशन नहीं टकरा रही हैं, फ्रेज के साथ लिख रखा है क्या? बाय। आ जाएगी हमें बात समझ में? ये तीन केस हैं जिन्हें हम कहते हैं वर्ब केस। क्या सबको समझ आ गए हैं?